कि याल चालो है आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ SMK टाइफून हेल्मेट का वाइजर कैसा निकालना है काफी लोगों को पता नहीं होते कि इसका वाइजर कैसा निकालना है कैसा लगाना है तो मैं आपको बता तो इसका वाइजर कैसा निकालना है कैसा लगाना है एंड का एंटीफोग लेंश जो अंदर है इसको आप कैसा निकाल सकते हो चैसा लगा सकते हो प्लस यह अगर को कैसा लगाना है आपको यह वीडियो में बताओंगा तो चलो स्टाट कर से बिनकर प्रेस करो पूरा खोल के प्रेस करो थोड़ा बाहर निकलो और आगे पुच्छ दो एकदम वापस बताता हूं बटन दबाओ बटन दबाओ बाहर निकालो निकल जाएगा वेरी इजी वापस लगाना है तो वापस से यह वाला बटन अब दबादो यह जो लॉक है यह लॉक पहले अटकना चीह यहां पर लॉक अटका दो एंद दन यह पीछे से अंदर दबाद यह लगए एक साइड का यह यह याद रखो कि जो हेलमेट है बैक आपके पास में अच्छी फ्रेंट आगे होना चाहिए तो आपको इजी पड़ेगा इसका मेंटेनेंस करने के लिए यह वाला पहले आप लॉक अटका दो बटन दबाओ लॉक अटका के बटन दबा कि इसक क्लिझ आपको यहा उटका कि यह वाला उक कटका के बटन प्रेस कर दो अंदर दबा दो भात हूँ कि वेरी सिंपल आपको बता दो इसका का एंटि फॉग लेंस किसा निकालना है एंट फॉग लेंस काता है और अंदर पेन लोग का वो विएसा निकालना आपको यहां पर bis होगा उसको कुछ भी नहीं करना है आपको सिर्फ यह ओपन कर देना है कर दें यह आपका वाइजर है वाइजर को आपको ऐसा पकड़ना है ऐसा खीचना है यह वाइजर अन ब्रेके बलाता है आप इसको कुछ भी करोगे तूटे या नहीं इसको रखो ऐसा खीचो एंड यह एंटि-fogue lens को पिन में से बहार निकाल दो वेरी सिंपल यह आपका वाइजर अलोग हो गया पिन लोग हो गया पिन लोग बहुत सेंसिटिव आता है आपको किसी से साफ नहीं करना है सिर्फ microfiber cloth से साफ करना है इसको लगा दिने है गसना बिलकुल नहीं है यह बहुत जो लेंद्स है यह आंड झिलम सब्सक्रात न यह इनाषे जो आуса यह आपको धूप में समर्स में यूज नहीं करना है क्योंकि इस पर धूलayक फई खराब हो यह पिन में अटका दो, दोनुं साइड पर दोनुं साइड में अटका के इसको थोड़ा सा अरेंज कर लो, अरेंज करके इसको छोड़ दो, and make sure कि कहीं पर कोई गैप ना हो, perfectly fit हो गया, so यह था वाइजर कैसा निकालने का, and वाइजर का एंटीफॉक कैसा निकाले, एंटिफॉक कैसा लगाए और वाइजर कैसा लगाए यह छोड़े सा वीडियो था यह वाइजर लग गया एणट समकी टाइफूण में को विक रिलीज भी आता है अप्शन आ गया अब्ही mendय आ रहा है अभी बिदेक साथ मरूंधि भी आ और आपको दौनिल लूle हेलमेट चेंज करते हो डबल डी रिंग वाला यह ग्राफिक भी नया आया है और आपको ऑप्शन स्मिल जाएंगे इसमें बहुत सारे कलर आप्शन साथ यह डबल डी मतलब यह दो रिंग आती है इसमें और यह वाला आपका स्ट्राइप आता है जो आपको इसमें अटका ना आता है तो आप जब पहनोगे यह 5 सेकंड का काम है आपको 2-3 दिन लगेगा सीखने के लिए इसे बहुत इजी है आपको यह दोनों में डाल देना है यह वाला स्ट्राइप को डालने के बाद में जितना टाइट ची आप टाइट कर लो एंड एक में घुमा लो जो यह लाल वाला है उसमें से ऐसा एक में घुमा दो कि लॉक हो गया और यह हवे से बज़े नहीं इसलिए स्ट्राइप को बटन दिया हुआ है वेरी सिंपल वाव से बतातो यह डबल डी रिंग सिस्टम बोलते है डबल डी रिंग में दो रिंग आती है अब पहनने के बाद में इसको यहाँ पर अटका दो दोनों में से दोनों में से फिर एक में क्रॉस करके ले लो यह दो में डालके यह दोनों में डालके इसमें से एक में रिटन ले लो और यह हो गया लॉक और यह हवे से उड़े नह देखे करोगे तो आपको दो से तीन दिन लग साकता है इसको बादना सीखने के लिए अब ट्राइ करिए आपको आ जाएगा बहुत अच्छा है सुरक्षित रहता है यह वाला डबल डीरिंग सिस्टम में बहुत सेफटी रहता है अगर आपको कुछ गाउट है और कुछ प्याचे आपको